आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं chemical properties of R M G X, मतलब grignard reagent की हम केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे। आ, इसके पहले वाले लेक्चर में हमने method of preparation of Grignard कर लिया था, किस तरह से आ, इसका rate of formation of R M G X होता है ये भी हमने देख लिया था। अब देखिए ये आपका grignard reagent है और इस पे हमारे पास में आर पे क्या नेगेटिव चार्ज है। तो जब भी सी एच थ्री माइनस होगा मतलब ये न्यूक्लियोफाइल की तरह भी काम करेगा, मतलब आपका जो आर एम जी एक्स है, grignard reagent है, it can act as a nucleophile as well as base. अगर मैं इसकी रिएक्शन किसी एसिडिक हाइड्रोजन के साथ में करवाऊं तो ये बेस की तरह भी काम करेगा। तो हम सबसे पहले इसकी रिएक्शन जो कंसिडर करने वाले हैं वो कंसिडर करेंगे जब ये एक बेस की तरह काम करेगा। तो पहला हमारा काम होगा when R M G X act as a act as a base. अब ये बेस की तरह काम कब करेगा, एक एग्जांपल लेते हैं अपन छोटा सा। जैसे कि मैंने यहाँ पे आर एम जी एक्स की रिएक्शन वाटर के साथ में करवाना चाहिए। किससे करवाई? वाटर के साथ में करवाई। तो आपको यहाँ पे क्या मिलने वाला है, आपको यहाँ पे मिलने वाला है alkane plus M G and X and O H as a side product मिल जाता है। अब ये कैसे हुआ, एक और एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि मैंने आर एम जी एक्स की रिएक्शन अमोनिया के साथ में करवा दी। किसके साथ में करवाई? अमोनिया के साथ में करवाई। तब भी आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, एल्केन मिल जाएगा, आर एच मिल जाएगा और आपको साइड प्रोडक्ट क्या मिलेगा, M G X and N H two यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये कब आपका बेस की तरह काम करेगा, किस कंपाउंड के साथ में ये बेस की तरह काम करेगा, उसके बारे में हम बात करते हैं। उसके पहले आपको यहाँ पे एक टर्मिनोलॉजी पता होनी चाहिए, एक्टिव हाइड्रोजन। हम किसे एक्टिव हाइड्रोजन बोलेंगे, तो सबसे पहले हम उसकी बात करते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे एक वर्ड यूज़ किया है एक्टिव हाइड्रोजन। तो कोई बताए कि एक्टिव हाइड्रोजन का मतलब क्या होता है, what do mean by active hydrogen, sorry active hydrogen यहाँ पे मैं लिख रही हूँ, क्या मतलब ऐसा ऐसा हाइड्रोजन जब वो डायरेक्टली मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से अटैच्ड हो, क्या बोलेंगे हम, the hydrogen which is directly attached या bonded with more electronegative element. More electronegative element में मतलब कौन कौन से, या तो वो फ्लोरीन से या ऑक्सीजन से या फिर नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ होगा, तो उसे हम बोलेंगे एक्टिव हाइड्रोजन। ठीक है, तो अब एक और आता है एसिडिक हाइड्रोजन। तो क्या acidic hydrogen and active hydrogen में क्या डिफरेंस है? तो हम ये कह सकते हैं कि आपके जितने भी एसिडिक हाइड्रोजन हैं, all acidic hydrogen are active, मतलब जितने भी आपके एसिडिक हाइड्रोजन होते हैं वो क्या होंगे, एक्टिव होंगे। बट इसका अगर मैं रिवर्स बोलूं, रिवर्स पॉसिबल नहीं होगा, रिवर्स आर नॉट ट्रू, ठीक है, ये आपको याद रखनी है। अब जैसे यहाँ पे तो मेरे पास फ्लोरीन से, ऑक्सीजन से, नाइट्रोजन से जुड़ा है तो वो एक्टिव हाइड्रोजन कहलाएगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ C H C L three की, तो यहाँ पे कार्बन से जुड़ा हुआ जो हाइड्रोजन है ये एक्टिव तो नहीं है, ये क्या नहीं है, एक्टिव तो नहीं है, लेकिन ये एसिडिक है, ये एसिडिक होगा। ये एसिडिक कैसे होगा, देखिए क्लोरोफॉर्म ये है C H C L three आपका, जब इसका एक H प्लस निकल, निकल जाएगा, ये देता है, तो यहाँ पे आपको मिलता है C C L three. And हमें ये पता होना चाहिए कि ये क्लोरीन के वेकेंट डी में, क्लोरीन के वेकेंट डी ऑर्बिटल में क्या करेगा, रेजोनेंस करेगा, मतलब एनायन एंड वेकेंट डी के बीच में एक रेजोनेंस होगा और उस रेजोनेंस की वजह से यहाँ पे जो एनायन बना है ये एनायन बहुत ज़्यादा स्टेबलाइज होगा। दैट्स वाई इसका जो हाइड्रोजन होगा ये हाईली एसिडिक इन नेचर होता है। तो ये एसिडिक हाइड्रोजन तो होगा लेकिन ये आपका क्या नहीं होगा, एक्टिव हाइड्रोजन नहीं होगा। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस था एक्टिव हाइड्रोजन और एसिडिक हाइड्रोजन के बीच में। तो जब भी आप कहीं पे एसिडिक हाइड्रोजन देखो और एसिडिक हाइड्रोजन के साथ में अगर आप ग्रिग्नार्ड की रिएक्शन करवाते हो तो ये आपको क्या करेगा, बेस की तरह रिएक्शन करके एल्केन दे देगा। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। एक आपके पास छोटा सा क्वेश्चन आता है, जैसे C H three C double bond O C H two C double bond O C H three and इसकी रिएक्शन मैंने आर एम जी एक्स के साथ में करवानी है, तो आपका कौन सा हाइड्रोजन यहाँ से एसिडिक होगा। देखिए आपके पास में यहाँ पे हाइड्रोजन निकलने की पॉसिबिलिटी है, यहाँ पे निकलने की है और यहाँ पे है, लेकिन आपका ये जो हाइड्रोजन है ये कौन सा है, एक्टिव मिथाइलिन हाइड्रोजन होगा। ये क्या होगा आपका, एक्टिव मिथाइलिन हाइड्रोजन। और ये भाई साहब निकलेंगे यहाँ से, और ये जब निकलेगा तो H माइनस बनाएगा और यहाँ से H minus sorry H plus के फॉर्म में निकलेगा और R माइनस इसको लेके चला जाएगा। तो आपके पास में जो प्रोडक्ट मिलेगा वो क्या बनेगा, आर एच प्लस में क्या आएगा आपके पास में, प्लस में आपके पास में मिलेगा C H three C double bond O. देखो ये C H three C double bond O इधर से आया, इधर से भी ये सेम रहेगा, तो मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, इस तरह से लिख सकती हूँ, ठीक है। सी एच, सी एच पे जो माइनस आ जाए यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका एम जी, और एक तरफ क्या आ जाएगा एक्स आ जाएगा। तो अब यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन लिया है, C H three M G X की रिएक्शन में फिनॉल के साथ में करवाना चाहती हूँ। तो C H three के ऊपर यहाँ पे क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा और हमें पता है कि यहाँ से H plus के फॉर्म में निकलेगा तो आपका जो प्रोडक्ट मिलेगा वो क्या बनेगा, सी एच फोर। ठीक है, यहाँ से सी एच फोर आ जाएगा एंड जो बाय प्रोडक्ट होगा वो क्या हो जाएगा, M G then X and O P H इसके साथ में चला जाएगा। एक और क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, C H three M G X की रिएक्शन हमने किससे करवाई है, एसिटाइलिन के साथ में करवाई। तो देखिए एसिटाइलिन में यहाँ पे जो हाइड्रोजन जुड़ा है ये बहुत ज़्यादा एसिडिक होगा। क्यों एसिडिक होगा? क्योंकि परसेंटेज एस कैरेक्टर यहाँ पे क्या है, फिफ्टी परसेंट, एंड हमें पता है कि electronegativity is directly proportional to percentage S character and percentage S character decide करेगा इसका एसिडिक नेचर। तो ये एसिडिक नेचर इसका ज़्यादा होने की वजह से H plus के फॉर्म में निकल जाएगा और आपका ग्रिग्नार्ड इसके साथ में बेस की तरह रिएक्शन करेगा और सी एच फोर बनाता है। यहाँ पे साइड प्रोडक्ट आप नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन आपको पता हो जाए कि यहाँ पे क्या निकल रहा है। तो एम जी एक्स निकलेगा और यहाँ से C triple bond C H आएगा। ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन लेते हैं। मान लिया कि आपने अब ग्रिग्नार्ड के लिए मैं किसी भी एल्काइल ग्रुप की जगह सिर्फ आर एम जी एक्स लिख रही हूँ। अब इस आर की जगह कोई भी हो सकता है और इसकी रिएक्शन आपने करवा दी क्लोरोफॉर्म के साथ में। किसके साथ में करवाई? क्लोरोफॉर्म के साथ में। तो अभी मैंने बताया था कि जब ये क्लोरोफॉर्म के साथ में रिएक्शन करेगा तो इसका जो क्लोरोफॉर्म का हाइड्रोजन है वो क्या एसिडिक है, इसलिए ये आर एच निकालेगा। बाकी बचेगा क्या, M G X and C C L three इसका बाय प्रोडक्ट हो जाएगा। अब एक और देखिए, यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन लिया है। इस वाले क्वेश्चन में मैंने ग्रिग्नार्ड की रिएक्शन इस कंपाउंड के साथ में कराई है। तो अब इस कंपाउंड में एसिडिक हाइड्रोजन का क्या रोल होगा, तो इस कंपाउंड के लिए मैं यहाँ पे समझा रही हूँ कि जैसे ये है अभी फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम और इसमें यहाँ पे दो हाइड्रोजन इस तरह से लगे हुए हैं। मान लो अगर यहाँ से एक हाइड्रोजन निकलता है H plus के फॉर्म में तो ये आपको क्या देके जाएगा, ये एक नेगेटिव चार्ज यहाँ पे देके जाएगा। ठीक है, तो अब क्या हो गया, ये सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम हो गया और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम होने की वजह से ये क्या हो जाएगा आपका, एरोमेटिक हो जाएगा और एरोमेटिक हो, हो जाएगा तो स्टेबल हो जाएगा, इसलिए ये भी एसिडिक हाइड्रोजन यहाँ से दे देगा और जब एसिडिक हाइड्रोजन देगा तो ग्रिग्नार्ड आर एच बन जाएगा और साथ में यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका एम जी एक्स एंड ये जो आपका रिंग था वो आके इस तरह जुड़ जाएगा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को देखो, इस वाले क्वेश्चन में भी मेरे पास में क्या आएगा, एसिडिक हाइड्रोजन यहाँ से जो नाइट्रोजन से जुड़ा है ये निकल जाएगा, तो मेरे पास में R H plus M G X and क्या मिल जाएगा, N H C double bond O R ये जुड़ जाएगा। तो ये अपना कंप्लीट होता है यहाँ पे कि जब ग्रिग्नार्ड आपका किस तरह से काम करता है, एज ए बेस की तरह काम करता है, तब हमें रिएक्शन किस तरह से करवानी है। इतना समझ में आया। उसके बाद में हम बात करेंगे कि जब grignard reagent न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, लेकिन ये वाली चीज़ें आपको और कहाँ पे रिवाइज करनी है मैं बता देती हूँ। जब हमने एल्केन का फॉर्मेशन करना होता है तब भी हम ये रिएक्शन देखते हैं। आपने देखा कि यहाँ पे कितने क्या बन रहा है, एल्केन बन रहा है। तो प्रिपरेशन ऑफ एल्केन में भी ये चीज़ आपको काम आएगी। अब इसका पार्ट बी हम स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें जब R M G X nucleophile की तरह काम करेगा, when R M G X act as a nucleophile, ठीक है, आज हम इसकी बात करने वाले हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले हम आर एम जी एक्स की रिएक्शन करवाएंगे कार्बोनाइल कंपाउंड के साथ में। तो हमारा पहला पार्ट होगा reaction of R M G X या reaction of Grignard, reaction of R M G X with carbonyl compound. अब जब भी मेरे पास में कार्बोनाइल कंपाउंड की बात आती है तो हम कार्बोनाइल कंपाउंड मतलब क्या समझेंगे, कार्बोनाइल कंपाउंड मतलब हम बात करेंगे एल्डिहाइड एंड कीटोन की। तो आपके पास में ये एक कॉमन फंक्शनल ग्रुप होगा सी डबल बॉन्ड ओ, ये आपका आ, क्या कहते हैं उसको, एल्डिहाइड में भी होता है और कीटोन में भी होता है, ठीक है ना। जब मैं कार्बोनाइल कंपाउंड की रिएक्शन आर एम जी एक्स के साथ में करवाऊंगी तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, इसकी वजह से इस पे क्या आएगा, डेल नेगेटिव चार्ज आता है, और यहाँ पे कार्बन पे क्या आता है, डेल पॉजिटिव चार्ज आएगा। एंड हमें पता है कि यहाँ पे आर एम जी एक्स के ऊपर जो आर है इसका पार्ट, इसके ऊपर क्या चार्ज आता है, नेगेटिव चार्ज आता है। तो इसके नेगेटिव चार्ज की वजह से ये कहाँ पे जाके अटैक करेगा, आप ये पॉजिटिव वाले चार्ज के ऊपर अटैक करेगा। It means अब ये किसकी तरह वर्क कर रहा है, अब ये आपके न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर रहा है। तो ये चला यहाँ से और इसने यहाँ पे रिएक्शन अटैक मारा। अब देखिए इसके अटैक होने के बाद में यहाँ पे आर आके जुड़ गया, ओ पे क्या था, माइनस चार्ज आया, तो हमें मैग्नीशियम का जो पॉजिटिव चार्ज है वो इसके माइनस के ऊपर जाके जोड़ना है, तो ये एम जी एक्स इस तरह से बन जाएगा। उसके बाद अगर इसका मैं हाइड्रोलाइसिस करवाती हूँ तो इसके हाइड्रोलाइसिस करवाने की वजह से इस ऑक्सीजन के ऊपर क्या आ जाएगा, एक हाइड्रोजन जाके जुड़ जाता है। तो मेरे पास में इधर सी ओ एच एंड यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर। तो इस तरह से हम यहाँ पे देख सकते हैं कि एल्कोहल का फॉर्मेशन हो रहा है। अब ये एल्कोहल कौन सा होगा, प्राइमरी होगा, सेकेंडरी हो गया, टर्शरी होगा, ये डिपेंड करता है कि आपने कार्बोनाइल कंपाउंड में क्या लिया है, फॉर्मेल्डिहाइड लिया है या एसिटल्डिहाइड लिया है या कीटोन लिया है। तो वन बाय वन हम रिएक्शन को देखते हैं। अब इसका ए पार्ट होगा, जब मैं इसकी रिएक्शन किसके साथ में करवाऊंगी, फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में करवाऊंगी, तो उस पर बात करते हैं। अब फॉर्मेल्डिहाइड वाला जो पार्ट होगा उसकी रिएक्शन हम ऐसे देखें कि S C double bond O H, ये आपका फॉर्मेल्डिहाइड है, ये इधर चला तो इस पे क्या आने वाला है, नेगेटिव चार्ज, इस पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज। इसकी रिएक्शन अगर मैं C H three M G B R के साथ में करवा देती हूँ, अब मैं आर एम जी एक्स की जगह क्या ले रही हूँ, यहाँ पे C H three M G B R ले रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे सी एच थ्री पे नेगेटिव चार्ज होगा तो ये कहाँ पे जाके अटैक करेगा, ये यहाँ पे जाके अटैक करेगा। तो आपको यहाँ पे मिल जाता है एच ओ पे तो नेगेटिव चार्ज आया तो एम जी वहाँ पे जाके जुड़ जाएगा, ये सी एच थ्री यहाँ पे आके जुड़ गया, सी एच थ्री एक एच यहाँ पे हो गया, O M G B R इधर आ गया। इतना समझ में आया। फिर इसका क्या हो जाएगा, हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। तो ये हाइड्रोलाइसिस करवाने पर हमें क्या दे देगा, एच यहाँ पे था, यहाँ पे एक एच होगा, यहाँ पे एक एच हो, सी एच थ्री होगा और ये ओ एच। मैं इसको किस तरह से लिख सकती हूँ, इससे मैं लिख सकती हूँ C H three C H two O H, ऐसे लिख सकती हूँ। ठीक है, तो ये आपका जो एल्कोहल मिला, ये कौन सा एल्कोहल मिला है, ये एल्कोहल मिलता है आपका प्राइमरी अल्कोहल। इसका मतलब ये है कि अगर मैं फॉर्मेल्डिहाइड की रिएक्शन grignard reagent के साथ में करवाती हूँ फॉलोड बाय हाइड्रोलाइसिस, तो हमें प्राइमरी अल्कोहल यहाँ पे मिल जाता है। अब अगर आप ये बोलो साइड प्रोडक्ट क्या होगा, तो साइड प्रोडक्ट भी मैं यहाँ पे बना देती हूँ, क्योंकि कुछ बच्चों को लगता है कि साइड प्रोडक्ट भी बनना चाहिए। तो ये M G x O H आपका यहाँ पे, सॉरी ओ एच की जगह यहाँ पे मैं क्या लूँ, एम जी, हाँ राइट है, एम जी ओ एच और एक्स अगर मैंने यहाँ पे बी आर लिया है होता तो यहाँ पे मैं बी आर लगा देती। इतना समझ में आया, C H three M G X के साथ में रिएक्शन करवाई। अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि जब मैं इसकी रिएक्शन किससे करवाऊँ, एसिटल्डिहाइड के साथ में करवाती हूँ। तो इसका बी पार्ट हम देखते हैं। पहला कार्बोनिल कंपाउंड हमने एस, फॉर्मेल्डिहाइड लिया, सेकंड हम ले रहे हैं यहाँ पे एसिटल्डिहाइड। अब एसिटल्डिहाइड के रिएक्शन में करवाती हूँ C H three M G B R के साथ में। अब मैंने यहाँ पे C H three M G और एक्स की जगह बी आर ले लिया और सेकेंड इसकी रिएक्शन आपने करवानी है, अब वाटर की जगह आप यहाँ पे ले रहे हो N H four C L. क्या होगा भाई, अगेन ये पार्ट यहाँ पे चला, ठीक है, तो इधर मेरे पास में क्या आएगा, C H three C O minus, यहाँ पे सी एच थ्री आके अटैक करेगा ये, राइट। तो यहाँ पे आ जाता है एच और एम जी बी आर, इतना आया, ये बना मेरे पास में। अब N H four C L भी क्या है आपका, एक नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है More electronegative element, sorry N N H four C L से आपका क्या है, एसिडिक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, तो N H four C L का ब्रेकडाउन होता है N H four positive and C L minus में, और एन एच फोर प्लस से आपको यहाँ से एक हाइड्रोजन मिल जाएगा। ठीक है, तो इधर मेरे पास में क्या बन जाता है, C H three C H O H and C H three, और प्लस में मेरे पास में क्या जाता है, एम जी बी आर और एक C L and ammonia as a by product बाहर निकल जाएगा। तो अब यहाँ पे हमने देखा कि ये जो ओ एच है और इस ओ एच से जो जुड़ने वाला कार्बन है वो दो कार्बन से जुड़ा है, मतलब सेकेंडरी अल्कोहल मिला मुझे यहाँ पे। तो जब एसिटल्डिहाइड की रिएक्शन में एल्डिहाइड से, सॉरी एसिटल्डिहाइड की रिएक्शन जब मैं grignard reagent के साथ में करवाती हूँ तो मुझे क्या मिलता है, सेकेंडरी अल्कोहल। तो यहाँ पे आप एक चीज़ नोट कर सकते हैं कि फॉर्मेल्डिहाइड के अलावा जितने भी एल्डिहाइड्स होंगे वो सबके सब हमारे क्या देंगे, सेकेंडरी अल्कोहल देंगे विद आर एम जी एक्स। यहाँ पे ये चीज़ नोट करने वाली, मतलब फॉर्मेल्डिहाइड क्या देगा, प्राइमरी अल्कोहल, एंड फॉर्मेल्डिहाइड के अलावा जितने भी आपके एल्डिहाइड होंगे वो सब हमारे सेकेंडरी अल्कोहल देते हैं आर एम जी एक्स के साथ में। तो ये तो बात हो गई हमारे एल्डिहाइड। अब हम बात करते हैं कीटोन के साथ में। तो कीटोन के साथ में मतलब सी पार्ट हमारा क्या होगा, with ketone, ketone C H three C double bond O C H three, मैं यहाँ पे एसीटोन ले रही हूँ। तो देखिए जब एसीटोन की रिएक्शन में करवाती हूँ ग्रिग्नार्ड के साथ में तो ये रिएक्शन कैसे होगी, पहले हम यहाँ पे लिख देते हैं विथ एसीटोन, फिर रिएक्शन करवाते हैं C H three C double bond O C H three. यहाँ पे C H three M G X लेते हैं और फर्स्ट नंबर पे तो इसकी रिएक्शन करवानी है एंड सेकंड में लेती हूँ N H four C L, सही है। तो देखो रिएक्शन कैसे होगी जरा सोचो। ये इधर ये तो सी एच थ्री यहाँ पे रिएक्शन करेगा, अटैक करने के बाद में सी एच थ्री ओ पे माइनस आ जाएगा तो एम जी इधर आ जाएगा एक्स, देन एक सी एच थ्री ऑलरेडी यहाँ पे था, एक सी एच थ्री ने यहाँ पे अटैक कर लिया। अब क्या N H four C L की रिएक्शन करवा रहे हैं हम यहाँ पे, तो N H four C L यहाँ पे क्या मिल जाएगा, N H four C L से आपको एक एसिडिक हाइड्रोजन मिल जाएगा, तो एच यहाँ पे ओ से जाके रिएक्शन कर लेगा, तो C H three C O H C H three and C H three. तो ये जो आपको अल्कोहल मिला है ये अल्कोहल कौन सा होगा हमारा, टर्शरी अल्कोहल होगा। कौन सा अल्कोहल होगा, टर्शरी अल्कोहल।
तो कीटोन से हमें क्या मिलता है? Tertiary alcohol, right. Primary alcohol कहाँ मिला? फॉर्मेल्डिहाइड से। सेकेंडरी अल्कोहल कहाँ मिला? फॉर्मेल्डिहाइड के अलावा जितने भी आपके एल्डिहाइड होंगे वो सब आपको सेकेंडरी अल्कोहल देंगे। एंड अगर आप कीटोन की रिएक्शन आर एम जी एक्स के साथ में करवाते हैं तो हमें थ्री डिग्री का अल्कोहल मिलेगा। तो ये।